Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ व्रत में बनने वाली साबूदाने की बहुत ही टेस्टी और delicious खिचड़ी। कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ मैं ये खिचड़ी शेयर करूँगी ताकि आपकी जो खिचड़ी है वो एकदम खिली खिली बने। तो दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आती है तो लाइक, शेयर और अपने प्यारे प्यारे सुझाव मुझे कमेंट के द्वारा ज़रूर दें। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लगभग 200 ग्राम साबूदाना लिया है और लगभग दो कटोरी साबूदाना, और इसको हम इस तरह से किसी भी एक जाली वाले बर्तन में रखेंगे और फिर उसको इस तरह से अच्छे से धोएंगे, क्योंकि साबूदाने में क्या होता है, स्टार्च बहुत ज़्यादा होता है। तो उसको जब हम दो तीन बार पानी से वॉश करेंगे तो उसका काफ़ी हद तक जो है उसका स्टार्च निकल जाएगा। तो मैंने इस तरह से एक जाली वाले बर्तन में इसको लिया है और नीचे पानी भरा हुआ है और चम्मच से हम इस तरह से इसको ऊपर नीचे करेंगे, हिलाएंगे ताकि जो स्टार्च है वो निकल जाए। तो देखिए कितना सारा स्टार्च हमारा इससे निकल चुका है। और अब जो मेन टिप्स है दोस्तों वो ये है कि जब हम साबूदानों को भिगाते हैं ना, तो उसमें हमें पानी कितना डालना चाहिए ताकि जो हमारा साबूदाना है एकदम खिला खिला रहे। तो हमें पानी सिर्फ उतना ही डालना है जितना कि साबूदाना उसमें भीग जाए। पानी उससे ऊपर नहीं आना चाहिए, साबूदाने से ऊपर नहीं आना चाहिए, बस इतना ही पानी हमको यूज करना है। और इसको हमें कम से कम तीन से चार घंटे के लिए भिगा के रखना है। आप इसको ओवरनाइट भी भिगा के रख सकते हैं। और तीन से चार घंटे हो चुके हैं दोस्तों, और देखिए हमारा जो ये साबूदाना है वो कितना खिला खिला सा है और एकदम फूला हुआ और मोतियों के जैसे बना हुआ है। और ये देखिए मैंने एक दाने को प्रेस किया तो एकदम से पिचक गया है और फिर से मैं उसको राउंड राउंड करूँगी तो देखिए वो फिर से साबूदाने के शेप में आ गया। इसका मतलब हमारा जो साबूदाना है वो एकदम परफेक्ट भीगा हुआ है। तो ऐसे ही हमारा साबूदाना जो है वो भीगना चाहिए और ये तभी होगा जब आप उसमें पानी की क्वांटिटी एकदम करेक्ट रखोगे। तो कढ़ाई पे मैंने दो चम्मच तेल ले लिया है, तो आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, बस सरसों का तेल का यूज़ ना करें। आप यहाँ पे घी का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कटोरी जो है वो मूंगफली ली है और उसको मैंने थोड़ा सा इस तेल में फ्राई कर लिया है।
मूंगफली का टेस्ट भी जो है साबूदाने में बहुत अच्छा आता है। आप इस पर किशमिश और काजू, बादाम का भी यूज कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे जीरा लिया है, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ली है। तो दोस्तों तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक मैंने लिया है। तो यहाँ पे हमने लाल मिर्ची का यूज़ नहीं करना है, इसलिए आप हरी मिर्ची की क्वांटिटी कम या ज़्यादा अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो थोड़ा सा हम इसको रोस्ट करेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है बॉयल आलू। तो ये मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए थे, इनको मैंने बॉयल करके और मीडियम साइज़ के इसके पीस कर दिए हैं। आप जो है यहाँ पे कच्चे आलू को भी ले सकते हैं, उनको आप छोटे-छोटे पीस में कट कर दीजिए और फिर इस तरह से इसमें उसको थोड़ी देर अच्छे से पका लीजिए। तो थोड़ा सा इसमें जब कलर आ जाएगा आलू में, तब तक हम इसको एक दो मिनट हाई फ्लेम पे भूनेंगे। साथ में मैंने यहाँ पे एक टमाटर लिया है और टमाटर आप जब भी साबूदाने में यूज करें तो उसका जो है हमेशा बीज आप निकाल दें। और ये करी पत्ते मैंने थोड़ा सा यहाँ पे लिया है, तो एकदम फ्रेश करी पत्ता है। और इसको भी हम साथ में ही मिक्स कर देंगे। तो ये भी यहीं पे जो है अच्छे से फ्राई हो जाएगा। अब हम यहाँ पे डालेंगे साबूदाना। तो देखिए कितना अच्छा हमारा जो है साबूदाना खिला खिला है। अब ये यहाँ पे हम व्रत के लिए बना रहे हैं तो इसलिए मैंने यहाँ पे डाला है सेंधा नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डालिए और अगर आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हो तो आप सादा नमक भी यूज कर सकते हैं। और एक चम्मच मैंने यहाँ पे डाला है दरदरा कूटा हुआ काली मिर्च का पाउडर। साथ में यहाँ पे दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पे मूंगफली का पाउडर यूज किया है, उसको भी मैंने पहले रोस्ट कर दिया था और फिर उसको मैंने मिक्सी में पीस लिया था। और ये जो हमने अभी मूंगफली जो भूनी थी उसको भी मैंने इसमें डाल दिया है। तो मूंगफली का जो पाउडर होता है दोस्तों, उससे क्या होता है कि अगर हमारे साबूदाने में थोड़ा सा भी मॉइस्चर है, थोड़ा गीला है, तो वो उसको एब्जॉर्ब कर लेगा। और बहुत ज़्यादा भी उसको नहीं डालना चाहिए, उससे जो है साबूदाना का कलर एकदम थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो बस हमको दो से तीन चम्मच के बीच में ही साबूदाने का चम्मच का यूज़ करना चाहिए, जो साबूदाने का पाउडर है। और इस तरह से हम इसको एक मिनट के लिए भूनेंगे और ज़्यादा इसमें कोई मसाले नहीं पड़ते हैं। और आपको जो व्रत में जो चीज़ आप इसमें नहीं खाते हैं आप उसको हटा भी सकते हैं। और एक मिनट के लिए हम ढक्कन लगा के थोड़ा सा इसको कुक कर दिए हैं और गैस हमने बंद कर दिया है। और ये देखिए हमारा जो साबूदाना बन के एकदम रेडी है, एकदम टेस्टी delicious. तो दोस्तों इस बार नवरात्रि में इसको ज़रूर बनाइए और इसको आप किसी भी टाइम पे बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप व्रत में ही इसको बनाएं, बहुत स्वादिष्ट होता है। और हरे धनी से मैंने इसको गार्निश कर दिया है। तो कोई भी रेसिपी हो ना, व्रत की हो या नॉर्मल हो, कोई भी इंडियन रेसिपी हो, बिना हरी धनिए की तो वो एकदम फीकी है। तो अब हम इसको डाल देंगे सर्विंग बाउल में। तो दोस्तों मेरी रेसिपी को वॉच करने के लिए, मुझे अपना प्यार और सपोर्ट देने के लिए thank you so much. और इस तरह से आगे भी मुझे अपना प्यार और सपोर्ट देते रहें। Thank you so much दोस्तों। मेरे वीडियो को लाइक।